हेलो दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों से माफ़ी मांगना चाहूँगा क्योंकि मैं डेली वीडियोस नहीं पोस्ट कर पा रहा हूँ अभी। आपको लोगों को पता है दोस्तों कि कोलकाता के अंदर में इम्फाल तूफान आया था, तो तब से मेरा ब्रॉडबैंड डिस्टर्ब है, अभी तक वो ठीक नहीं हुआ है। जैसे ही वो ठीक हो जाता है रेगुलर वीडियोस आना स्टार्ट हो जाएंगे, क्योंकि मोबाइल डेटा से हो नहीं पाता है सब कुछ। तो आज के वैसे इस वीडियो में मैं काफ़ी इंटरेस्टिंग आपको बताने वाला हूँ। इस वीडियो में बताने वाला हूँ ये कि अगर आप किसी ऐप को इंस्टॉल करते हो जो ऐप टीवी के लिए नहीं बनी है, जैसे कि जियो सिनेमा हो गई, या फिर आप कोई डियो स्क्रीन रिकॉर्डर वाला कर रहे हो, फोटोज़ ऐप कर रहे हो, कोई ऐसा ऐप जो टीवी के लिए नहीं बना है, जो टीवी के प्ले स्टोर पर अवेलेबल नहीं है या फिर ऐप ट्वेल्व टीवी पर अवेलेबल नहीं है, तो आप उस ऐप को इंस्टॉल करते हो तो उसका orientation आपको उल्टा दिखाई देता है। आपके टीवी का orientation लैंडस्केप होता है और वो ऐप का जब आप इंस्टॉल कर लेते हो तो उसका orientation आपको पोर्ट्रेट दिखता है, तो आपको उल्टा दिखता है आपके टीवी में। तो इसका एक सोल्यूशन है, इस ऐप को आपको बाय डिफ़ॉल्ट अपने टीवी में इंस्टॉल करके रखना चाहिए, जिससे आगे चल के आप कि, उस किसी भी ऐप को इंस्टॉल करो अपने टीवी में जो टीवी के लिए नहीं बना है, तो आपको कभी भी इस तरह की प्रॉब्लम फेस करने को ना मिले। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को अभी आप लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को Subscribe कर दीजिए और जल्दी से भाई ट्वेंटी के पहुँचा दो चैनल को Subscribe करके। दोस्तों ये जो ऐप है इसका नाम है set orientation. इस ऐप का लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ऐप है। इस ऐप को कर लेना है अपने टीवी में आपको इंस्टॉल पेन ड्राइव के थ्रू। तो चलिए यहाँ पर मैं ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखा हूँ, तो आपको बता देता हूँ कि आपको क्या-क्या यहाँ पर फीचर्स मिलने वाले हैं और कैसे आपको इसको यूज़ करना है, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ऐप है Android टीवी के लिए। तो सबसे पहले आप ऑल ऐप्स में चले जाइए, अगर आप इंस्टॉल करोगे तो आप वहीं से भी कर सकते हो। ये रही दोस्तों set orientation app. इस ऐप के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको ओपन करना है। जब आप ओपन करोगे तो देख सकते हो ये बाय डिफ़ॉल्ट कैसे मिलता है, डिसेबल मिलता है। जब आप इसको इंस्टॉल करोगे तो ये डिसेबल मिलता है। तो आपको क्या करना है, इसको कर लेना है लैंडस्केप पे, ठीक है। इसको आप लैंडस्केप पे कर लो। ज़्यादातर जो ऐप्स होंगी लैंडस्केप करने पे ही चल जाती हैं। इसके बाद में अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम आ रही है आपको तो आप इसको ऑटोमेटिक भी कर सकते हो। तो यहाँ पर ऑटोमेटिक कर दोगे तो टीवी के orientation के हिसाब से वो ऐप चलने लगती है। बट कुछ ऐप्स ऐसी होती हैं जो सेंसर का यूज़ करती हैं, सेंसर का यूज़ करके वो अपना orientation डिसाइड करती हैं, तो वहाँ पे ऑटोमेटिक कभी-कभी काम नहीं करता है। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप हमेशा लैंडस्केप करके ही रखिए। अदरवाइज़ आप किसी ऐप को इंस्टॉल जब करोगे अपने टीवी में जो खास करके टीवी के लिए नहीं बनी है, तो उसका orientation आपको उल्टा दिखेगा। यही आपको प्रॉब्लम आती है jio tv ऐप में, क्योंकि उसका orientation जो है वो फ़ोन के हिसाब से वो ऐप डिज़ाइन कर की गई है, इसलिए वो टीवी में आपके सही से ओपन नहीं होती, उल्टा आपको दिखता है। तो वैसे इस ऐप को आपको हमेशा अपने टीवी में इंस्टॉल करके रखना है। अगर आप ज़्यादा ऐप्स का यूज़ करते हो तो ज़रूर आपको इस ऐप को इंस्टॉल करके रखना चाहिए अपने टीवी में।
तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये अपडेट आपको पसंद आया होगा। अगर आपका कोई सवाल हो, सुझाव हो तो नीचे कमेंट करना मत भूलिए। अगर आपने इस वीडियो को लाइक और Share नहीं किया है तो इस वीडियो को आप लाइक करिए, इस वीडियो को आप Share करिए। चैनल पर पहली बार हैं और चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किए हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन प्रेस करिए कुछ ऐसे ही Mi tv से रिलेटेड इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलता हूं मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।
Music keeps me dancing.